तो देखिए काफी आसान question है, है ना बस आपके पास time consuming है ये question, क्या-क्या important चीजे हैं, है ना question start करने से पहले वो चीज हम लोग observe करते हैं, पहली बात यहाँ एक symmetry दिख रही है, है ना determinant भी symmetric है, और आपके पास जो prove करना है वहाँ भी symmetry है, क्या है, a-b इसका एक factor होगा, इसक देखिए, अगर हम इसको a रख देते है, b की place पे, तो यह a हो जाएगा, a cube हो जाएगा, इसका मतब c1 column और c2 column 0 हो जाएगा, और b को इसको c रखते हैं, तो जो c2 column है, c3 column 0 हो जाएगा, sorry, same हो जाएगा, उसकी वजह से determinant की value 0 हो जाएगी, और c-a, मतब c और a अगर equal रखत इनों ही इस determinant के factor होंगे, वो साफ साफ आपको result में जो proof करना है, वो दिख रहा है, तीसरी बात, इस जब determinant को expand करेंगे, तो उसकी degree क्या होगी, तीन degree होगा, 4 degree polynomial होगा, 5 degree होगा, होगा कितने degree, तो बड़े अनाम से सो सकते हो, कि अगर हम इसे, इस element के about खोले, तो यह आपक करेंगे, तो यह सारे आपके पास objective questions करने के लिए, skill होना चाहिए, यह सारी चीज़े, observe होनी चाहिए, कब पता नहीं क्या आपको इस्तेमाल करना पड़ जाए, हम लोग सीधे question पर आते हैं कि कैसे solve करते हैं, तो जब भी आपको किसी row या column में maximum 1 मिल जाए, 111 है, तो आप 0 बना लीजे, वो भी कैसे, किसी कारणर वाली को इस्तेमाल कर लीजे, और यहां और यहां 0 बना लीजे, तो कौन सा transformation लगाएंगे, हम कहेंगे, C2 को हम transform करेंगे, C2 माइनस C1, और C3 को भी transform कर देंगे, C3 माइनस C1, तो यह आपका objective होना चाहिए, question कैसे start हो, है ना, तो कु होना चाहिए आपके पास, suppose यह LHS हो गया, ठीक है, RHS को हम लिखेंगे नहीं, हम बस यहां छोड़ दे रहें, ताकि आपको दिखता रहें कि answer क्या लाना है, तो LHS become, after this transformation, पहले कॉलम को तो हमने, कोई भी transformation लगाया नहीं पहले कॉलम में, तो इसको हम ऐसे ही copy कर लेते हैं, यहां पर क्या हो जाएगा आपका, 0, and that is, B minus A, और यहां हो जाएगा, B cube minus, क्या हो जाएगा आपका, A cube, ठीक है, उसके बाद फिर यहां पर क्या हो जाएगा, 0, then C minus A, ठीक है, क्योंकि आप C1 में minus 1 से multiply करके, C3 में add कर रहे हो, फिर क्या हो जाएगा, C cube minus A cube हो जाएगा, अब, ठीक है, क्या हो रहा है, यहां से देखिए, B minus A common हो रहा है, और यहां से C minus A common हो रहा है, लेकिन यहां तो आपको B minus A दिख नहीं रहा है, हम लोग A cube minus, या X cube minus Y cube का formula जानते हैं, तो यहां पर क्या लिख सकते हैं, that could be written as A, B minus A, और दूसरी bracket में लिख सकते हैं, B square plus BC, sorry BA, और plus क्या लिखेंगे हम लोग, A square, यह आपका formula है, X cube minus Y cube का, X minus Y, X square plus XY plus Y square, यह आपको तो यादी होना चाहिए हैं, उसके बाद इसको भी हम expand कर देते हैं, ठीक है, उस identity से, जो algebraic identity class 8th में पढ़ाई जाती है, यहां से याटा देते हैं, तो यहां क्या था आपका, C cube minus A cube, इसका मतब एक bracket C minus A आ जाएगा, और दूसरा क्या आ जाएगा, C square plus CA, और प्लस A square, ठीक है, अब साब साब दिख रहा है, ठीक है, कि आपका दूसरे column से B minus A common है, मतब जाएगा, तो हम लोग common कर लेते हैं, transformation लिख लेते हैं, तो transformation क्या हो जाएगा, आप क्या लिखते हो, आप लिखते हो, C2 column को हम डिवाइड कर रहे हैं, B minus A से, and C2, C3 column को हम डिवाइड कर रहे हैं, किससे, C minus A से, that is C3, after transformation, determinant की value तो change होगी नहीं, होगी, है ना, क्योंकि B minus A से आपने डिवाइड किया है, तो आपको B minus A times करना पड़ेगा, तो B minus A times, और फिर C minus A से डिवाइड किया, तो C minus A times, तो अब determinant की value unchanged रहेगी है ना, जब आप multiply कर देंगे, खै, अंदर क्या बचेगा आपके पास, 1, A, A, AQ, because ये column transform नहीं हुआ था, 0, 1, end, यहाँ पर हो जाएगा आपका B square plus BA plus A square, यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका 0, 1, C square plus CA, और क्या है, CA plus A square, अब क्या किया जाए, अब देखिए, यहाँ पर भी 1 है, यहाँ पर भी 1 है, यहाँ भी 1 है, तो 0 दबराई सकते हैं हम लोग, यहाँ पर 0 बना लेते हैं, ठीक है, क्या करना पड़ेगा, column में फिर transformation लगाना पड़ेगा, अचा कर क्यों रहा है यह, फायदाबाद में दीखेगा, क्योंकि आपको एक C minus A भी factor चाहिए था है, और C minus A और B minus C factor चाहिए, B minus C आपके पास है नहीं, तो जब यह transformation अगर आपको transformation नहीं लगाना है, तो कोई भी harm नहीं है, आपको marking हो जाएगी, यहाँ पर mark दे दिया जाएगा, और वहाँ पर transformation का marks दे दिया जाएगा, ठीक है, तो हम चलिए लगा देते हैं, क्या हो जाएगा, C3 को हम transform करना चाहते हैं, C3 minus C2 से, तो what's we get? B minus A times C minus A, and C3 कोलन transform करना है, तो बाकी तो हम वही copy कर ले, that is 1AAQ, ठीक है, उसके बाद यह भी unchanged है, कोई transformation लगा नहीं है, तो B square plus BA, और plus A square, यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ तो 0 ही रहेगा, अब minus 1 से multiply करके add करेंगे, 0 ही रहेगा, यहाँ पर 0 हो जाएगा, अब minus से multiply करके, यहाँ add करना है, ठीक है, तो यहाँ देखिए, minus A square, लाके यहाँ plus A square में add करेंगे, तो A square cancel हो जाएगा, ठीक है, यहाँ minus b square यहाँ plus c square तो c square minus b square यहाँ लिख देते हैं c square minus b square फिर c a plus का और यहाँ से minus का b यह हो जाएगा ठीक है तो यहाँ देखिए साब साब दिख रहा होगा कि factorize हो रहा है यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं c square minus b square को c minus b और plus into c plus b तो that could be written as a c minus b times c plus b ठीक है तो यह हो जाए c minus b times c plus b ठीक है आप नीचे उपर लिख देने हैं थोड़ा अब देखिए यहाँ से क्या common हो रहा है आपका a common कर लीजे यहाँ minus a common कर लीजे जब minus a common कर लेंगे c minus b चाहिए ना plus a common कर लेते हैं तो plus a common कर लेंगे अगर हम तो यहाँ प्यापका आजाएगा c minus b अब देखिए इस column से ठीक है column number c3 से c minus b common हो रहा है ठीक है तो next step में हम क्या कर लेंगे column में column से common कर लेंगे और common करने के लिए आपके पास transformation क्या हुआ करता है column से transformation common करने के लिए c3 से common करना है तो 1 by क्या common करना है c minus b तो c minus b से divide कर दिया है nc3 तो determinant की value change होगी मगर आप manage कर लोगे c minus b से multiply करके तब वो unchanged हो जाएगी इसका मतलब your determinant become b minus a times c minus a times c minus b and then your determinant remaining determinant क्या हो जाएगा आपका 1 a a square फिर क्या हो जाएगा आपका 0 1 and यहाँ पे आपका b square plus a b of plus a square and third column become 0 0 end यहाँ से जब common करेंगे आप तो c plus b of plus है मतलब a plus b plus c बच जाएगा ठीक है common तो a plus b plus c भी आपका हो रहा है है ना तो यहाँ से common कर लेते हैं कर लेते हैं है ना तो हम लोग यह तो expand कर दीजिए ठीक है expand कर दीजिए along the r1 तो यहाँ पर लिखेंगे expanding along r1 क्या जाएगा आपका b minus a से हम minus common कर लेते हैं तो यह a minus b हो जाएगा minus common कर लिया फिर b minus c यहाँ से भी minus common कर लेते हैं तो c minus b become b minus c है ना लेकिन वो minus common होगा तो यहाँ प्लस कर देगा और c minus हमारे पास a है ही यहाँ पर expand करेंगे one times ठीक है क्या हो जाएगा लिखेंग डाइनल का product मतब a plus b plus c और minus 0 तो finally क्या जाएगा आपके पास a plus b plus c and that is required to which is rhs hence root